Hello guys, welcome to coding scenes. आज बात करेंगे एरर ऑब्जेक्ट के बारे में, राइट। अभी एक चीज़ हमें देखना है कि क्या JavaScript में एरर है क्या, ठीक है। और अगर मैं एरर ऐसे टाइप करूँ, ठीक है, तो मुझे मिलती है एफ। अब मेरे एफ का मीनिंग फंक्शन होता है, आपका पता नहीं, लेकिन यहाँ पे देखिए, अब जब यहाँ पे एफ लिख रही है और ये कैपिटल ई से शुरू हो रहा है, तो इससे हमें क्या पता चलता है, जब भी कोई फंक्शन का नाम, बेसिकली रूल है, ऐसा फॉलो करना चाहिए। सो बेसिकली ये जब भी कोई फंक्शन का नाम कैपिटल लेटर से शुरू होता है, जैसे एग्जांपल यहाँ पे ई है, तो इस केस में क्या होगा, इसको बोलते हैं Constructor फंक्शन, राइट। और अगर नॉर्मल जैसे कि camel case, right, do task या डू समथिंग, ये आपका नॉर्मल फंक्शन है, ठीक है। अगर ये फंक्शन है तो मैं इसके आगे क्या कर सकता हूँ, उसको कॉल कर सकता हूँ, राइट, कुछ भी। और क्योंकि ये Constructor फंक्शन है तो हमें इसके आगे न्यू लगाना पड़ेगा, है ना। और फिर हम इस पर कुछ मैसेज दे सकते हैं Constructor फंक्शन, जैसे कि यहाँ पे दे सकते हैं डेटाबेस एरर। फिर ये क्या करेगा, एंटर करूँगा तो मुझे दिखेगी एरर, उसके बाद इसका मैसेज जो, जो मैंने पास किया था डेटाबेस एरर। और ये अनोनिमस बता रहा है बेसिकली स्टैक के बारे में। हमें पता है कि एग्जीक्यूशन स्टैक दो तरह के होते हैं, एक होता है ग्लोबल, एक हो, दूसरा होता है फंक्शन, ठीक है। अब इसके साथ ये अकेला नहीं है, राइट। अब यहाँ पे कुछ चीज़ है, जब भी एरर होता है तो आपको थ्रो करना पड़ता है, राइट। आपको बताना पड़ता है लोगों की, मतलब मुंह पे फेंकना पड़ता है कि ये लो तुम्हारा प्रोग्राम एरर दे रहा है। तो JavaScript क्या करता है, थ्रो कीवर्ड हमें दिया है इसने कि लो फेंक दो। इसके आगे जैसे ही आप एरर लगाएंगे, ठीक है, और एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ माई एरर, राइट। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली लाल कलर से लिख देता है, राइट। सो ये लाल कलर से लिखना तब शुरू करता है जब बेसिकली थ्रो कीवर्ड यूज़ करते हैं। अगर मैंने थ्रो यूज़ नहीं किया तो ये लाल कलर यूज़ नहीं करता, ठीक है। लाल कलर बेसिकली क्या एरर है ना। तो यानी कि ये थ्रो कीवर्ड बेसिकली कुछ ना कुछ कर रहा है। अब हमारे पास जब भी आप थ्रो करते हो तो ये क्या करता है, ये एग्जीक्यूशन स्टॉप कर देता है नीचे का। एग्जाम्पल के लिए मैं, अ, two plus five, sorry, three plus five करता तो मुझे एट मिल रही, राइट। और अभी भी मैंने एरर लिखा, लेकिन जैसे ही न्यू के आगे मैं थ्रो लिखूंगा तो ये नीचे नहीं जाने देगा, है ना। अब मुझे एट नहीं दिखा, इसका मतलब थ्रो जो है बेसिकली कैसा है कि ये नीचे का एग्जीक्यूशन रोक देता है प्रोग्राम का, और अगर आप इसको हैंडल कर रहे हैं तो वहाँ पे मैसेज देता है, और हैंडल नहीं कर रहे हैं तो गया। जैसे कि मेरा सिंपल सा प्रोग्राम था थ्री प्लस फाइव, ये रन नहीं हुआ, राइट, एक्सप्रेशन था। अब यहाँ पे यही थ्रो नहीं कर सकते, यहाँ पे बहुत सारा चीज़ थ्रो कर सकते। एग्जाम्पल के लिए मैं थ्रो करूँगा नॉर्मली स्ट्रिंग, जैसे कि दिस इज़ माई स्ट्रिंग, तो ये क्या करेगा, बस ये लाल कलर ऐड करके कंसोल पे दिखा देगा, यानी कि एरर, राइट। और ये uncaught this is my string. अब मैं यहाँ पे देखूंगा तो मुझे यहाँ पे स्टैक की इन्फॉर्मेशन देगी, राइट, कहाँ पे है बेसिकली। अब अनोनिमस मतलब क्या, ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट। क्यों? क्योंकि हम यहाँ विंडो में रन कर रहे हैं जो कि ग्लोबल है। इसके साथ आप थ्रो बुलियन भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं फॉल्स करूँ तो भी ये कर सकता है, थ्रो कुछ भी कर सकते हैं आप। एग्जाम्पल के लिए मैं ऑब्जेक्ट करूँ तो भी। तो यहाँ पे इस थ्रो कीवर्ड क्या करता है, फेक देता है, बेसिकली ये एरर जनरेट करता है। अब यहाँ पर दो चीज़ है, एक चीज़ अगर मैं यहाँ पे ऐसे करूँ कि थ्रो कीवर्ड जो है, अगर मैं फंक्शन लेट से लिख रहा, ठीक है, मैंने नॉर्मल फंक्शन बनाया, ठीक है, और यहाँ पे लिखा डू टेस्ट, ऐसे करके मैंने सो बेसिकली मैं ये फंक्शन बनाया और यहाँ पे मैं क्या कर रहा, where a equal to four, right, where b equal to three. अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा, console dot log a plus b, ये नॉर्मल फंक्शन था। और अगर मैं इसके बीच में थ्रो कर दूँ तो राइट, और यहाँ पे लिखूँ न्यू एरर, राइट, यहाँ पे लिखूँ बकवास मत कर, ठीक है, ऐसे, ठीक है। अब मैं एंटर करता हूँ, राइट। अब मैं क्या करूँगा, डू टेस्ट को कॉल करूँगा, तो ये क्या होगा, ये मुझे क्या बताएगा, अनकॉट एरर, यानी कि एक एरर जिसको पकड़ा नहीं किया। अब इसको बाद में पकड़ेंगे, आपको पता है कैसे करते, ट्राई कैच यूज़ करते, राइट। ट्राई कैच यूज़ करके आप इसको एरर को कैच कर सकते, लेकिन यहाँ पे कैसा है, बेसिकली कैच में एरर आता है, ट्राई से आप ट्राई करते, एग्जाम्पल ये ट्राई में जाएगा और कोई एरर ऐसा आता है वो कैच में आएगा, ये बाद में देखेंगे। लेकिन अभी कैसा है कि अनकॉट एरर और इसने लगा बकवास मत कर, और ये बता रहा है कि बेसिकली कैसे किया। तो ये जो मुझे बता रहा है ना, ये बता रहा है कि कैसे आपका प्रोग्राम शुरू हुआ। तो स्टैक किस ऑर्डर में काम करता है, लीफो ऑर्डर में, right, last in first out. So LIFO order यानी कि बेसिकली एक एरे की तरह, और लीफो ऑर्डर यानी कि जो लास्ट है वही सबसे फर्स्ट आएगा, फर्स्ट आउट होगा, ठीक है। तो पहले स्टैक में एक कंटेनर है, इसके अंदर सबसे पहले कौन गया, अनोनिमस, फिर कौन गया, डू टेस्ट. तो डू टेस्ट बाहर आएगा, फिर अनोनिमस बाहर आएगा। तो बेसिकली ये बताता है कि सबसे पहले आपके स्टैक में ये आया था और उसके बाद ये। तो बेसिकली आपने यहाँ पे कुछ कॉल किया और इसके यही ज-, और इसके अंदर डू टेस्ट में एरर आ रही है, यानी कि ये बताता है बैकवर्ड ट्रेसिंग कि आपका डू टेस्ट में आया एरर, लेकिन आपने ये एरर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है ये बताता है, राइट। अब यहाँ पे क्योंकि ये ऑलरेडी ये, अ, लीफो मोड में काम करता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट, तो यहाँ पे बेसिकली हमें स्टैक की इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अब इतना ही नहीं, ये तो समझ में आ गया कि बेसिकली इसको एरर थ्रो करने के लिए और नीचे का एग्जीक्यूशन रोक दिया। यहाँ पे ए प्लस बी का वैल्यू आना चाहिए जो नहीं आया। अब एक काम करते, यही चीज़ अगर ट्राई कैच में करते तो मुझे क्या मिलता, लेट्स से मैं इस प्रोग्राम को यहीं पे लिखा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा, ट्राई और इसके अंदर यहाँ पे मैंने लिखा कैच, राइट। ये कैच मुझे एरर देता है और ये एरर क्या होता है, ये एरर में डेटा वही आता है जो आपका थ्रो करेगा, ठीक है। जो भी थ्रो करता है ये एरर इसमें आ जाती है, राइट, रोकने के लिए। अब रोकने के लिए कुछ तो चाहिए ना, बाल्टी, तो इसने बाल्टी लगा दी एरर बकेट। अब मैं यहाँ लिखूँगा डू टेस्ट, राइट। अब मैं इसको कॉल करूँगा और यहाँ पे मैं कर देता हूँ कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, ये चीज़, और मैं यहाँ पे एरर प्रिंट करता हूँ ये चीज़, और मैं इसके नीचे एग्जीक्यूशन कर रहा हूँ कुछ भी, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा कंसोल डॉट लॉग, ये एक्सप्रेशन लिख देता हूँ थ्री प्लस फोर, यहाँ पे सेवन आना चाहिए। अब मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है, ये देखिए मेरा सेवन आ गया और मेरा एरर भी हैंडल हो गया। अब ये रेड में क्यों नहीं आया, क्योंकि कैच ने हैंडल कर लिया। और बेसिकली ये एरर जो दिख रही है मुझे कौन बता रहा है, कैच ब्लॉक बता रहा है, और मेरा रुका नहीं, राइट, एग्जीक्यूशन। अगर यही मैं ट्राई कैच यूज़ नहीं करता, ठीक है, अब मैं इसको वापस क्या करता हूँ ना, ये ऐसी रहने देता हूँ, ठीक है, इसको मैं कट करता हूँ, ये अपनी फंक्शन ऑलरेडी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा, इसके नीचे ये डू टेस्ट ट्राई को मैं बाहर हटा देता हूँ और मैं नीचे डू टेस्ट कर रहा ये चीज़। अब मैं चाहता हूँ कि मैंने फंक्शन रन किया और नीचे मेरी वैल्यू आ जानी चाहिए, राइट। तो बेसिकली अब क्या होगा अगर मैं एंटर हिट करता हूँ तो ये देखिए कंसोल डॉट लॉग नहीं आया क्योंकि इसने टर्मिनेट कर दिया एग्जीक्यूशन। अब बोला कि नीचे मत जा, पहले जो तुमने बकवास कर रखा उसको सही करो, राइट। तो मैंने क्या बकवास किया था, ये मैंने थ्रो एरर जानबूझ के किया था। अब यहाँ पे तो ये ऐसे नॉर्मल है, यहाँ पे आप इफ चेक लगा सकते हो, राइट, हर तरह का आप एरर थ्रो कर सकते हो। लेट्स से किसी ने ए और बी का वैल्यू नहीं दिया, आप एरर थ्रो कर दो कि पहले वैल्यू दे भाई, राइट। तो अब यहाँ पे कैसा है कि इससे आप एक अच्छा फंक्शन बना सकते हो और बेसिकली एक फंक्शन के अंदर एरर आए तो लोगों को पता भी चले कि क्या गलती कर रहे हैं, उसको सही कर सकते हैं, राइट। और यहाँ पे मेरा एग्जीक्यूशन रुक गया है ना, और यही मैं अगर ट्राई कैच में करता तो मेरा एग्जीक्यूशन नहीं रुकता, राइट। यहाँ पे देखिए ये डिफरेंस, ये डिफरेंस है ट्राई कैच का, है ना। सो ट्राई कैच क्या कर रहा है, हैंडल कर ले रहा है आपका एरर, गिरेंगे तो संभाल ले रहा है, है ना। अब मैं देखिए एंटर किया, ये देखिए सेवन आ रहा है। और यही चीज़ मैं नीचे आपको दिखाया था कि विदाउट ट्राई कैच कैसे काम कर रहा है। मैंने डू टेस्ट कॉल किया और मुझे आ ही नहीं रहा इसके नीचे, एरर दे दिया। अब ये एरर तो समझ में आता है, ठीक है, और हमें ये भी पता चला जैसे कि जो भी, जैसे कि ऑब्जेक्ट में यहाँ टाइप करूँ तो ये क्या बोलता है एफ, राइट, फंक्शन टाइप करो ये क्या बोलता है एफ, राइट, बुलियन टाइप करो ये क्या बोलता है एफ, एरर टाइप करो ये क्या बोलता है एफ। यानी कि बेसिकली ये सब क्या है, ये सारे फंक्शन जो है Constructor फंक्शन है, यानी कि इसके आगे न्यू कीवर्ड लग सकता है। एग्जाम्पल के लिए ऑब्जेक्ट के आगे न्यू कीवर्ड लग सकता है, राइट। ऐसे में नॉर्मली ऑब्जेक्ट करो तो क्या ऐसे ये आएगा। लेकिन इसके आगे मैं न्यू ऑब्जेक्ट लगाऊँ तो बेसिकली ऐसा है कि उसी तरह न्यू बुलियन करूँ, ठीक है, तो मुझे क्या देगा, फॉल्स। अगर मैं ट्रू दूंगा तो क्या देगा इसके अंदर, ट्रू, राइट। और ऐसे मैं बुलियन दूंगा तो नॉर्मली ये क्या कर रहा है, टाइप कास्ट कर रहा है, है ना। अब ये चीज़ समझ में आ गया। अब एक काम करते हैं, अगर ये सारे Constructor फंक्शन है और बेसिकली ये ऑब्जेक्ट है तो इसका प्रोटोटाइप भी होगा। तो मैं क्या करता हूँ, एरर, ठीक है, का प्रोटोटाइप चेक करता हूँ। अब इसमें मुझे क्या मिला कि जो भी आपका एरर ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, new word, new keyword use करके, राइट। न्यू कीवर्ड, उसके बाद क्या मैं लिखता हूँ, एरर, और इसके बाद यहाँ पे अपना फालतू एरर, राइट। कमाल है ना, अभी तक थोड़ा बहुत। यहाँ पे मैंने लिखा वेर एरर करके लिख दिया, ई आर आर, राइट। अब मैं क्या करूँगा, ई आर आर। अब आपको पता है प्रोटोटाइप के जो पिछले तीन वीडियोस थे, राइट, वो तीनों वीडियोस में हमने ये क्या जाना है कि जैसे कि जो ऑब्जेक्ट होता है, मतलब जो फंक्शन Constructor होता है, उसका प्रोटोटाइप प्रॉपर्टी होता है, जिसमें कि जो इसका बच्चा है, यानी कि एग्जांपल इस केस में ये बच्चा है, जब भी आप न्यू करते हो तो ये ऑब्जेक्ट क्रिएट करता है। तो ये ऑब्जेक्ट किसका बच्चा है, एरर का बच्चा है। तो अभी इस बच्चे के पास भी अपने पेरेंट का डीएनए होगा। वो कैसे चेक करेंगे, इस कीवर्ड में। अब ये मिला, ये ये किसको पॉइंट करता है, ये कैसे पता करेंगे कि किसका पार्ट है, आप इसका प्रोटो चेक करिए और उसका प्रोटोटाइप दोनों मैच करेगा। ये देखिए इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, राइट। और ये टू स्ट्रिंग कहाँ से आ रहा है, ये बेसिकली बेस क्लास से आ रहा है, इसका जो ऑब्जेक्ट है। इससे हमें क्या समझ में आता है, इन दोनों के बीच में कनेक्शन है। अब ये ठीक है। अब मैं एरर के ऊपर क्या क्या एक्सेस कर सकता हूँ, मैसेज, राइट, बेसिकली यहाँ पे जो भी है, name and message, right. Name error आ रही है, यहाँ पे मैसेज आ रहा है। इस केस में भी क्या आ रहा है, नेम एरर मैसेज मैसेज। तो बेसिकली नेम एरर ये क्या जेनरिक है वर्ड, राइट, मैसेज ब्लैंक है। आप इसको भी यूज़ कर सकते हो, सेट कर सकते हो, है ना। अब इतना ही नहीं, मैं अगर इसके Constructor में जाऊँ तो मुझे और भी क्या क्या मिलेगा, स्टैक ट्रेस लिमिट मिलेगा, कैप्चर स्टैक ट्रेस मिलेगा, नेम दिख रही है, राइट। इसके बाद और क्या क्या दिख रहा है, बहुत सारी चीज़ें दिख रही है भाई। तो अब मैं क्या करूँगा, अगर इस एरर के ऊपर मैसेज करूँगा तो मुझे क्या दिखेगी, जो मैसेज मैंने दिया था यहाँ पे, जो आप यहाँ पे पास करेंगे। एरर के ऊपर मैं नेम करूँगा तो बेसिकली नेम नॉर्मल जो जेनरिक है वो यहाँ पे आ रही है, है ना। तो हमें क्या पता चला, इतनी सारी चीज़ होती है। अब किसी किसी ब्राउज़र में ये भी होती है एरर डॉट स्टैक, राइट। अगर मैं ये करूँ तो मुझे क्या मिलती है, जो अपना एरर आया है वो कहाँ पे आया है, तो ये बता रहा है तुम्हारा वन वन पे आ रहा है, राइट। सही बात है कि ये ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट का है, है ना, ये मैं विंडो के अंदर कर रहा, तो ये क्या बताता है स्टैक, मतलब कि बेसिकली कहाँ पे। और यही चीज़ मुझे क्या दिखती है, जब आप न्यू थ्रो करते हो तो जो ये दिख रही थी ना अनोनिमस, ये चीज़ वो चीज़, ये आपको एग्जैक्टली वहीं पे मिलता है। अब मैं क्या कर रहा ना, इसको ऐसे ना स्टोर करके ये, ये ना थ्रो कीवर्ड यूज़ करता हूँ यहाँ पे अगर मैं, तो क्या आएगा, एरर, अगर एरर मैं हिट करूँ तो मुझे क्या दिख रही है, एरर का अपना फॉल्ट, मतलब एरर का जो मैं मैसेज है, राइट, ये। अब ये तो एरर थ्रो कर दिया है ना, और इसको हैंडल कैसे करेंगे, ट्राई कैच में। सो आई होप ये क्लियर हो गया आपको। तो बेसिकली चेक कैसे करता है, ये पहले चेक करता है एरर, सो एरर आया उसके, और जैसे ही थ्रो कीवर्ड लिखा है, थ्रो कीवर्ड बेसिकली किसको कैच, थ्रो मतलब क्या, अगर कोई थ्रो कर रहा है तो कोई कैच करेगा, राइट। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे बात करूँ, ये देखिए बेसिकली कैसा है, हम यहाँ पे थ्रो कीवर्ड यूज़ कर रहे हैं। अब कोई फेंक रहा है चीज़ को तो रोकना भी तो चाहिए ना, तो रोकने के लिए एक बाल्टी चाहिए। तो बेसिकली जहाँ पे रोक रहे हो, रोकने वाला कौन है, ये इंसान है, ये रोक रहा है, ठीक है। थ्रो करने वाला कौन है, फंक्शन। तो यहाँ पे आपने यूज़ किया थ्रो कीवर्ड, और बेसिकली जो इंसान है वो कौन है, कैच ब्लॉक, राइट। और जो बाल्टी अपना क्या है, एरर है, या फिर जो भी आप देना चाहोगे। अब यहाँ पे एरर यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली ट्राई और कैच, ट्राई के अंदर चीज़ें ट्राई करते हो और एरर आता है संभाल लेता है, राइट, है ना। सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अब एरर के भी मल्टीपल टाइप्स होते हैं। एग्जाम्पल के लिए एरर तो जेनरिक हो गया, राइट। अगर मैं यहाँ पे स्क्रीन पे जाऊँ नॉर्मली और यहाँ पे अगर मैं कुछ भी ऐसे टाइप कर दूँ, लेट्स से ये और स्लैश, तो क्या आएगा यहाँ पे, सिंटेक्स एरर, राइट। यानी कि सिंटेक्स एरर नाम का भी कोई चीज़ होता है। अब अलग बात है मैं टाइप नहीं कर पा रहा स्पेलिंग देख के भी, लेकिन हाँ टाइप कर लिया, ये देखिए, यानी कि ये भी फंक्शन Constructor है भाई, इसके आगे भी आप न्यू कीवर्ड यूज़ कर सकते हैं, है ना। ये चीज़ क्या बात है। उसके बाद और क्या है, एग्जाम्पल मैं कभी-कभी आपको पता है ना कि आप कोई वेरिएबल कॉल कर लेते हो, जैसे कि मेरा वेरिएबल, अब ये कहीं पे आपने डिफाइन नहीं किया तो क्या एरर आती है, इसको क्या बोलते हैं, रेफरेंस एरर, राइट, क्योंकि रेफर ही नहीं कर पा रहा तो रेफरेंस एरर। अब इसको भी आप अगर देखोगे ना रेफरेंस एरर टाइप करके, तो ये भी Constructor फंक्शन है और इसके आगे भी न्यू कीवर्ड लग सकता है और इसको भी थ्रो किया जा सकता है। यानी कि आप अपने एरर अपने हिसाब से बना सकते हो, है ना। और लेट्स से आप अगर कोई भी एरर कैच नहीं करते हैं तो बेसिकली कौन कैच करेगा, आपका ब्राउज़र कैच करेगा। क्यों? क्योंकि ब्राउज़र को तो अपने को खुद को संभालना पड़ेगा ना। एग्जाम्पल के लिए आपका कोई एरर आया है ना, ये चीज़ E R R double R, ठीक है, स्पेलिंग रॉन्ग, पहली बात तो ये गलती हो गई। उसके बाद ये क्या होगा, अगर एरर आया तो किसी ना किसी को कैच करना पड़ेगा। अगर लेट्स से यहाँ कैच नहीं आया तो फिर ब्राउज़र और बार चेक करेगा, कोई और कैच कर रहा है क्या भाई, रोको मुझे। जब नहीं कोई रोकता है ना तो बेसिकली यहाँ पे आता है अपना ब्राउज़र का काम, रन टाइम कैच, ठीक है। ये कौन रन करता है, ये ब्राउज़र हैंडल करता है। ये अपना क्या जेएस में है, नोड जेएस में क्या है, आई मीन ब्राउज़र पे बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ब्राउज़र पे। नोड जेएस में क्या है, नोड जेएस का अपना प्रोसेस होता है ना, तो यहाँ पे वो क्या रन होगा, process dot on, on method, और इसके अंदर आपका ऐसा आएगा अनकॉट एक्सेप्शन, मैं एक्सपेक्टेशन बोलने वाला था, राइट। तो ये किसमें, नोड जिसमें आपको देखने को मिलता है, अभी हम देखने वाले हैं। और ये किसमें मिलता है आपका, यहाँ पे मिलता है ब्राउज़र में, राइट। सो आई होप आपको ये क्लियर होगा। सो अभी आप इस एरर को देखेंगे जो हमने यहाँ पे लिखा है, हमने इसको क्या हैंडल नहीं किया, क्या नॉट हैंडल्ड, राइट। ये हैंडल नहीं किया मैंने, हैंग हो जा रहा सिस्टम। अब यहाँ पे क्या है, स्लीप नाउ और डू वर्क है। डू वर्क मैंने यहाँ किया और मैंने इसके अंदर डू वर्क के अंदर स्लीप नाउ किया। अब स्टैक कैसे काम करता है लीफो मोड में, last in first out, right. सबसे पहले डू वर्क, राइट, तो डू वर्क यहाँ पे किया, डू वर्क, उसके ऊपर कौन आएगा, sleep now. Sleep now spelling नहीं आ रहा है मेरे को, राइट। स्लीप नाउ के अंदर किया, उसके बाद क्या है, यहाँ पे एरर आ गई, राइट। अब कैसा होगा, जब एरर आएगा तो यहाँ से बताना शुरू किया। अब इसके ऊपर एरर क्या है, एग्जाम्पल नींद नहीं आ रहा, ठीक है, ऐसा कुछ है, ये मेरा फंक्शन है, ये मेरा फंक्शन है ना। अब यहाँ से होता है रिवर्स होता है, स्टैक ट्रेस होती है। पहले इसने एरर बताया, एरर, फिर उसने बताया कहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे। तो एग्जाम्पल ये एरर मेरा है, ये मेरा क्या है, एरर, राइट, एट क्या, स्लीप नाउ, तो पहले बताया स्लीप नाउ, राइट, पहले यहाँ पे बताया, और ये कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है ये भी बता रहा है यहाँ पे डू वर्क में, यानी क्यों, क्योंकि स्लीप वर्क को कहाँ कॉल कर गया है, डू वर्क में कॉल किया गया है, और इसने क्या बताया, लाइन नंबर, ठीक है। सो बेसिकली लाइन नंबर मेरा क्या है, सेवन है, यहाँ पे लाइन नंबर क्या है, सेवन, राइट। और नी-, हम नीचे आ गया ना डू वर्क. उसके बाद क्या, एट मेन, मेन क्या मेरा अनोनिमस शुरू कहाँ से हुआ, ये मेरा क्या मेन। तो ये बताता है कि ये स्टार्ट कहाँ से हुआ, इसको यूज़ करके आप एरर को ट्रैक कर सकते हैं। पहले आप क्या करोगे, अच्छा अगर आपको पता नहीं चल रहा है मेरा फंक्शन कहाँ है, इस लाइन को देख लीजिए मेरा, अच्छा मैंने शुरू में मेन फंक्शन यहाँ पे कॉल किया, उसके अंदर मैंने कोई और कॉल किया, उसके अंदर एरर। तो बेसिकली ये बताता है स्टैक ट्रेस, मतलब ये बैक ट्रेस होता है, यानी कि अगर, अ, एग्जाम्पल के लिए एरर जहाँ पे जनरेट हुआ है और वह कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है वो बताता है, ठीक है। सो मेरा ये मेन था, मैंने एक फंक्शन लिखा और एक फंक्शन ने दूसरे फंक्शन को कॉल किया, एरर यहाँ पे आया, तो ये बताता है देखो मुझे इसने कॉल किया था, और ये बताता है देखो मुझे इसने कॉल किया था। तो बेसिकली आप कंप्लीट ट्रैक कर सकते हो, और यही चीज़ हमें किस पे, स्टैक पे इंफॉर्मेशन मिलती है जो हमारा एरर के ऊपर की है, या फिर आप बोल सकते हो प्रॉपर्टी है। तो ये तो नॉर्मल चीज़, राइट। अब इसको हैंडल करना बहुत सिंपल है। एग्जाम्पल के लिए दो चीज़ें अपने पास। पहले ये देखिए कि हमारे पास जो फंक्शन है डू वर्क है, डू वर्क के अंदर स्लीप नाउ कॉल हो रहा है। तो मैं अगर यहाँ पे ट्राई कैच लगा दूँ, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए ट्राई, और इसके अंदर मैं कोड लिखूँगा जो मुझे चलाना है, और मैं इसके अंदर लिखूँगा एरर जिसको कैच करना है, ठीक है। ये एरर या ई आप बेसिकली ई दे सकते हैं, ठीक है, कुछ भी। मैं स्लीप नाउ को मूव करूँगा इसके अंदर और इसको कॉल करूँगा, और यहाँ पे लिखूँगा कंसोल लॉग, और यहाँ पे लिखूँगा एरर इनसाइड डू वर्क, ठीक है, या सॉरी क्या लिखता हूँ, स्लीप नाउ, ओके, ऐसे लिखा, और मैंने ई प्रिंट किया और अब मैं देखता हूँ क्या आएगा। ये देखिए एरर इनसाइड स्लीप नो और यहाँ पे कैच होगी, राइट। अब कैसा है, ये एरर कैच हो गया। और लेट्स से इसके बाद अगर मैं कंसोल लॉग कर रहा था एग्जाम्पल के लिए माई अनदर एक्सप्रेशन या टास्क, यहाँ पे मैं क्या कर रहा फोर प्लस फाइव, तो ये नीचे टेन आ जाएगी, ठीक है, माई अनदर एक्सप्रेशन। और यही चीज़ अगर मैं हैंडल नहीं कर रहा होता, एग्जाम्पल ले ले कमेंट, यहाँ पे पेस्ट, और ये मैंने क्या किया, रन किया, राइट। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, ये एक तो एरर आया और ऊपर से मेरे नीचे की जो एक्सप्रेशन वो भी रन नहीं हुई। तो आई होप आप देख रहे होंगे कि कैसे मतलब ये संभाल ले रहे हैं ना। तो बेसिकली अब कैसा है कि यहाँ से फेंकी हुई चीज़ अब इसके अंदर फेंकी जा रही है, तो यही रोकेगा, रुकने वाला यही है, कैच करेगा और इसमें कैच करेगा। ये इसका बाल्टी है या बकेट है या जो बोलिए झोला है। अब कैसा है कि ये अगर नहीं लगाए यहाँ पे स्लीप नाउ तो क्या होता, अगर ट्राई कैच यहाँ पे नहीं लगाए तो क्या होता है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैंने इसको कमेंट आउट कर दिया, ठीक है, और स्लीप नाउ मैंने फिर भी कॉल किया। अब मैं क्या कर रहा, इसको ट्राई कैच में कर रहा, ठीक है, तो मैंने किया ट्राई, तो मुझे दिखा कैच, तो फिर मैंने किया एरर, तो खुली है ब्रैकेट। अब मैं क्या करूँगा, डू वर्क को यहाँ पे पेस्ट करूँगा, ठीक है, और इसको थोड़ा सा धक्का दूंगा ताकि ये इधर आए, स्पेस बनाना है बेसिकली। अब अगर मैं इस फंक्शन को वापस रन करूँगा तो ये देखिए माई अनदर एक्सप्रेशन नाइन, और वो हैंडल वो कहाँ गया एरर, बेसिकली ये जो एरर है यहाँ पे मुझे हैंडल करना है। सो मैंने लिखा एरर इन, यहाँ पे एरर हैंडल एट ऐसे यहाँ पे लिख रहा लाइन नंबर नाइनटीन, लेट्स से मैं ऐसे देता हूँ, ठीक है, और मैंने ई प्रिंट किया। अभी देखिए error handle at line number nineteen और यहाँ पे मुझे दिख रही है बेसिकली, है ना। अब यहाँ पे ये चीज़ तो है, और क्या होता अगर मैं इसको भी ट्राई कैच में रखता और मैं इसको मूव कर दूँ दोनों जगह, ठीक है। देखने वाली क्या चीज़ है कि अगर यहाँ नहीं पकड़ा गया तो एटलीस्ट यहाँ पकड़ा गया, राइट। तो मैंने वही बात करी, ये क्या चेक करता है, एग्जाम्पल जब एरर आया तो ये चेक करता है कोई कैच है, नहीं है, फिर कोई कैच है, नहीं है, फिर कोई कैच है, नहीं है, और है तो फिर इसमें कैच कर जाता है। अपने केस में क्या हुआ, एरर आया, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए ये अपना एरर आया, राइट, ये किसके अंदर आया था अपना, स्लीप के अंदर, स्लीप नाउ फंक्शन के अंदर। इसने चेक किया कोई कैच है स्लीप नाउ का, नहीं है, राइट। फिर नीचे गया, अब कौन मिला इसको, नेक्स्ट फंक्शन। अब नेक्स्ट फंक्शन कौन था अपना, अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ये था हमारा डू वर्क. सो फिर नेक्स्ट क्या पूछेगा, अच्छा अब नेक्स्ट कौन आया यहाँ पे, डू वर्क वाला फंक्शन आया। अब ये बोल रहा है कि इसके पास कैच है, यस है, ठीक है, और यहाँ पे हैंडल हो गया एरर इसके कैच में, राइट। ऐसे ही हुआ ना। सो पहले ये चेक, ये गया अपने जहाँ पे कॉल हुआ वहाँ चेक करने, वहाँ चेक हो गया, अगर वहाँ नहीं मिला कैच तो फिर नीचे गया, वहाँ मिल गया। तो कैच कैच कौन कर रहा है बेसिकली? डू वर्क कैच कर रहा है, राइट। तो यहाँ पे डू वर्क के कैच में आया, ये है ना डू वर्क। अब लेट्स से कि इसको ना स्लीप नाउ में हैंडल कर रहा है, लेट्स से अब मैं क्या कर रहा है ना, स्लीप नाउ किसी के भरोसे नहीं है, बोल रहा है कि मैं खुद भी हैंडल करूँगा, मैं अपने पेरेंट यानी डू वर्क पे नहीं फोकस करूँगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए एरर इनसाइड स्लीप नाउ, पहले कहाँ पे हैंडल हो गया, यहाँ पे हो गया एरर इनसाइड स्लीप नाउ। अब ये नहीं कैच कॉल हो रहा है, क्यों? यहाँ पे कैसा हुआ, यहाँ पे ऐसे हुआ, अगर एरर आया, ठीक है, तो पहले चेक हुआ कैच है, यस, किसका है, स्लीप नाउ का है, बस हैंडल गिर गया इस बाल्टी में ई नाम का, और यहाँ पे प्रिंट कर दिया। देखिए कैच तो नीचे भी था, लेकिन वो कैच क्यों? अब देखिए अगर कोई गिरेगा तो एक आदमी ने रोक लिया, ठीक है, एक बाल्टी में, और उसके नीचे वाला भी बाल्टी लगाया था, और ये दोनों फ्लोर पे खड़े हैं, छत पे खड़े हैं, ये पहला फ्लोर पे, ये ग्राउंड फ्लोर पे। तो जब ये रोक लिया तो इसको, इसको कुछ मिलने वाला है क्या, जब तक ये थूकता नहीं, आई मीन सब जब, जब तक ये मतलब क्या बोल दिया, जब तक कुछ गिराएगा नहीं, राइट। जब इसी ने रोक लिया ना, यानी कि स्लिप ना हुआ है, है ना, ये कौन है, डू वर्क है, तो स्लिप ना ने रोक लिया तो इसको क्या इसके बाल्टी मिलेगा, इसीलिए इस कैच में कुछ नहीं मिला, राइट। इस कैच में कुछ नहीं आया, क्यों? क्योंकि ये ग्राउंड फ्लोर पे है और ये फर्स्ट फ्लोर पे है। इसने खुद ही हैंडल कर लिया अपना एरर, ये खुद ही गिरा, खुद ही संभाल लिया, इसके पप्पा संभालने नहीं गए, राइट। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। अब देखते हैं, ये था सिंक्रोनस के साथ, असिंक्रोनस के साथ कैसे करते हैं। यहाँ पे हमने क्या देखा, ये सिंक्रोनस था, सिंक्रोनस, ठीक है, आज स्पेलिंग नहीं लिखाएगा, मैं खुद से सही कर लेता हूँ। तो आई होप आपको, सॉरी ये सिंक्रोनस था, दिमाग भी नहीं आज, तो सिंक्रोनस यहाँ पे हमने हैंडल किया एरर, ठीक है। अब आगे देखेंगे कि कैसे हमने असिंक्रोनस हैंडल कर सकते हैं, ओके। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच।